हेलो दोस्तों नमस्कार मेरा नाम है महादे और आप देख रहे हैं मेरा यूटूब चैनल हेल्पिंग मोई 99 में आप सभी का फिर से एक बार स्वागत है आई आज दिखाते हैं जीओ फोन है जीओ 220 भी में डिस्पेले लाइट जो पता रहा तो कट गया है इसको कैसे रिपेर करते हैं आपको रिपेर करके आपको दिखा रहे हैं अब देख सकते हैं इसमें लाइट न पना सकते हैं जीर्ण सेट चालू होगिया इसमें लाइट नहीं आ रहा है लैट लाने का आसान तरीका वही होता है जो आपको दिखा रहें दियान से देखें तभी आपको समझ में आएगा पूरा वीडियो में लाष्त तक मैं बने रहे हैं आपको लाइट जम फर करके हम डिस्पले खोलने के लिए आपको आइरन को अच्छा हीट कर लेना ताकि प्रिंट डिस्पले का नहीं कबड़ेगा तो बहुत जल्दी कबड़ जाता है पले अलग कर ले डिस्पले को देखे वह यही पर कटा हुआ पत्ता लाइट नहीं आ रहा है अब उसी तरह कोई बेश्टिल का समान रख के काम करें ताकि दीकत नहीं और ब्लेट लें और ब्लेट से हलका हलका छे लें छेल जाने के बाद से दियान से देखे उसके बाद आपको पेश्ट लगाना है देखे छिला गया देखे रांगा चल जा रहा है चल के दो वाइर ले दो वाइर मार ले इसमें इसका अराम अराम से करना पड़ेगा ताकि यह कट न जाए बहुत पतला होता इसका पत्ता इसको बहुत आपको सेब तरीके से कपको करना पड़ेगा देखे वाइर हम मार रहे हैं दो वाइर ले लेना आपको सेम साच के काट लेना है झाल और उसको चंपर मारने बाद से अच्छा से टेप मार लेना है कि तक यू छूटे नहीं इसको मेडिसीन वाला टेप वहुत अच्छा रहता है मॉवाइल में वही टेप को आपको यूज करना है वीडियो में लाश्ट तक बुने रहे हैं आपको लाइट लाके हूं देखा रहे हैं सेंटर पर सेंटर मारना है वहाँ से भी नहीं आएगा तो डिस्पेले का पता से भी मार सकते हैं पाच नबर में पलस है और वहाँ नबर में ग्राउंड है अब मार सकते हूं और आ रहा है इसका ट्रेक तो ट्रेक इसका सभी उसलिए मौही से जम पर मार रहे हैं लिए टेप लगा लें असानी से तक कि सोट नहीं करें टेप लगा लें ध्यान रहें कि टेप लगाते समय तारे टेच हो जागर सोट कर देखिए डिस्पेले बोर्ड में पले इसको वास अच्छा करके सोलिंग आरें से फिर से से शेट करें दीरे दीरे आराम असानी से इसको सोलिंग करें ताकि प्रिंट कबले नहीं हैं अद करें जियां रहें कि कोई पॉइंट विरूश्म सोट नखर अरहे दिस्पेले दिकत करें मिशाओं का वान long time का सोहाओं तो डिष्प्लय दिकत करने लगें असलिए धियान में देखे से काम आपको करना पड़ेगा देखे आप चालू कर रहे ह। चालू करके दिखा रहे हैं कि और कमेंट करके बताए कि मेरा वीडियो आपको कैसा लगा थैंक्स फ़र वाचिंग माइ बीडियो बाए बाई